मोदी फैन हैं पाकिस्तान चुनाव में Hindu Candidate. Saveera बोली, मोदी पावर और सादगी का बेजोड़ कॉम्बिनेशन, यहाँ हिंदुओं से भेदभाव नहीं।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
पाकिस्तान को आज़ाद हुए छिहत्तर साल हो गए हैं। Khyber Pakhtunkhwa की बुनेर सीट भी उन्नीस सौ अड़सठ में स्वात स्टेट से पाकिस्तान में शामिल हो गई थी। हालांकि छिहत्तर साल गुजरने के बाद ये पहला मौका है जब किसी हिंदू महिला कैंडिडेट को खैबर पख्तून प्रोविंस की किसी General Seat से टिकट मिला है। डॉक्टर Saveera को Bilawal Bhutto की Pakistan People's Party यानी PPP ने यहां से उम्मीदवार बनाया है। Saveera खुद कहती हैं, ये शायद पहला मौका है जब Khyber Pakhtunkhwa province में किसी General Seat से हिंदू महिला को टिकट मिला है। Saveera खुशी से कहती हैं, जब से टिकट मिला है लोगों का खूब प्यार मिल रहा है। लोग मुझे हिंदू महिला नहीं बल्कि बुनेर की बेटी कह रहे हैं। Saveera ये कहने में भी नहीं हिचकिचाते कि उन्हें Narendra Modi बतौर लीडर पसंद हैं। पाकिस्तान में आठ फरवरी को जनरल इलेक्शन होंगे। नवाज शरीफ मैदान में हैं और इमरान खान चुनाव नहीं लड़ पा रहे हैं। लेकिन इन बड़े नामों के बीच Saveera भी काफ़ी पॉपुलर हैं। Saveera के पिता ओम प्रकाश भी पॉलिटिक्स से जुड़े हैं और पेशे से कार्डियोलॉजिस्ट हैं। अफगानिस्तान से सटा Khyber Pakhtunkhwa आमतौर पर अशांत इलाका माना जाता है। एक अल्पसंख्यक यानी हिंदू समुदाय की महिला होकर पॉलिटिक्स में आना तो मुश्किल रहा होगा। जवाब, बुनेर में General Seat से इलेक्शन लड़ने वाली शायद मैं पहली अल्पसंख्यक महिला कैंडिडेट हूँ। मुझे ये कहते हुए गर्व हो रहा है कि नामांकन दाखिल करने के बाद से लोगों का खूब प्यार मिल रहा है। लोग मुझे एक हिंदू महिला नहीं बल्कि पश्तून समुदाय की पुख्ताना यानी मूल निवासी की तरह प्यार दे रहे हैं। जहां तक इलाके में अशांति का सवाल है तो कई देशों में विवाद चल रहे हैं। हर समाज में शरारती तत्व होते हैं, हमें उन्हें हराना है। हमें अब हेल्थ, बेरोजगारी और एजुकेशन पर बात करनी चाहिए। सवाल, क्या कभी हिंदू होने की वजह से पाकिस्तान में भेदभाव झेलना पड़ा? जवाब, मैंने कभी धर्म की वजह से भेदभाव महसूस नहीं किया। हाँ, यहाँ महिलाओं को लेकर भेदभाव ज़रूर है। ख़ास तौर पर बुनेर में महिलाओं को हमेशा पीछे रखा जाता है। मैंने तीन महीने हॉस्पिटल में काम किया। वहाँ गर्भवती महिलाएं आठ से नौ महीने होने पर ही चेकअप कराने आती हैं। शुरू में चेकअप नहीं होने से प्रेगनेंसी की दिक्कतें बढ़ जाती हैं, तो कई बार उन्हें बुनेर से पेशावर या इस्लामाबाद भेजना पड़ता है। बुनेर से वहां पहुंचने में करीब चार घंटे लग जाते हैं। कई केस ऐसे देखें जब रास्ते में एम्बुलेंस में ही बच्चे की मौत हो गई। महिलाओं की मौत का डर भी बना रहता है। बुनेर में इमरजेंसी मेडिकल की सुविधा नहीं है। डॉक्टरों के पास फैसला लेने का अधिकार भी नहीं है। ब्यूरोक्रेसी या पॉलिटिक्स में आने से ये अधिकार मिल सकते हैं। इसलिए दो हज़ार बाईस से मैंने सिविल सर्विसेज के एग्जाम की तैयारी शुरू की थी। हालांकि इसी दौरान पॉलिटिक्स में आने का मौका मिल गया। मुझे भारत और पाकिस्तान के बीच ब्रिज बोला जा रहा है। बुनेर के लोग मुझे बेटी कहते हैं। मुझे अभी से अपनी जिम्मेदारी का एहसास होने लगा है। हमारे नेता Bilawal Bhutto जरदारी शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ की मीटिंग में गोवा गए थे। मुझे लगता है कि दोनों देश अपने रिश्ते बेहतर बनाने की कोशिश में लगे हैं।
बुनेर की वजह से मेरा नाम भारत तक पहुंचा है। मेरी कोशिश होगी कि मैं भारत और पाकिस्तान के बीच बातचीत के जरिए हर समस्या का हल निकालने में मददगार साबित हो सकूं। मैं चाहूंगी कि दोनों देश बैठकर बातचीत करें, बातचीत से ही समाधान निकलेगा। मैं इस पर पॉजिटिव हूं।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं, एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.